हेलो, गुड एविनिंग एवरीबड़ी, आज करंट एलेक्टिसिटी का एक अच्छा ही टॉपिक है, मीटर ब्रीज, इस मीटर ब्रीज से भी आपको कोई अन्नोन रेजिस्टेंस निकाला जाता है और उस रेजिस्टेंस का रेजिस्टीविटी या स्पेस्फिक रेजिस्टेंस निकाला जाता है तो यह किस प्रिंसिपल पर काम करता है, तो फिट एस्टोन ब्रीज प्रिंसिपल पर काम करता है कहने का मतलब इसको भी हम लोग नल पॉइंट निकाल के बैनेंस कंडीशन कर देंगे और फिट स्टोन ब्रीज में जो हम लोगों ने फर्मूला लगाया है वही फर्मूला लगा करके हम निकाल लेंगे अन्नोन रिजिस्टेंस और फिर उसका रेजिस्टिविटी तो ये कंस्ट्रक्शन कैसा है ये सब मेटालिक स्ट्रीप है मेटालिक स्ट्रीप और इसका नाम मीटर ब्रीज क्यों रखा है इसका जो मेन वायर है यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन का वो आपको एक मीटर का होता है इसलिए इसका नाम मीटर ब्रीज रखा गया है एक मीटर या एक सो सेंटिमीटर समझिए आच्छा यहां देखिए कोई हम लोग नोन रेजिस्टेंस दे सकते हैं रेजिस्टेंस बाक्स से मान लिजे आरेस और यहां जिस रेजिस्टर का हमको रेजिस्टेंस निकालना है उसको लगा देते हैं मान लिजे इसका रेजिस्टेंस है आरेक्स और देखिए गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट क्या है इवला पॉइंट को और उसमें एक जोग की जे लगा हुआ है जोग की ऐसा होटा है कि उसको इस वाइर पर एवी वाइर जो मेन वाइर है उस पर हम खिसका सकते हैं और खिसकाएंगे ना तो रेजिस्ट एती है करेंट जो है पूरा सरकिट में चेंज करते रहेगा तो हम लोग कैसे स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हम लोग रेजिस्टेंस बॉक्स एक की बाहर निकला रहेगा यानि लाइन नहीं रहेगा करेंट नहीं रहेगा किये जो की है बाहर निकाल लेगे, लैन कट गया, बैक्टरी का, तो सबसे पहले हम लोग के लैन तो काट लेगें, और इसमें जो है, एक नोन रेजिस्टेन्स, रेजिस्टेन्स बाक्से निकाल लेगे, तो उटना रेजिस्टेन्स इसमें हो जाएगा, मान लिजीए वो और Siis और हमारा ये जो है उतो आरेक्स है ही जो निकालना है गैल भेनोमिटर से जोकी कनेक्टेड है हाँ अब हम इसमें पलग डालते हैं की के करेंट बहना शुरू हो गया पूरा सरकुट में करेंट बहना शुरू हो गया अब हम जोकी को शिफ्ट करके इधर अधर करके ऐसा पोज के करेंट 0 हो जाए मान लीजिए वो पोजिशन सी है तो सी को कहते हैं नल पॉइंट याद रखिएगा नल पॉइंट वो पॉइंट है ए भी मेन वायर पर जहांकी गैलवहनवमेटर हो करके कोई करेंट नहीं बाहता है उस समय जो पोजिशन है वही नल पॉइंट यानि C है यहां नल पॉइंट तो अब एक पार्ट तार का यह हो गया AC और दूसरा पार्ट हो गया BC मान दीजिए AC की लंबाई L L CM है इम मीटर स्केल लगा हुआ है देखिए से जी ओ सेंटीमीटर पर चीश पर चार्ट पर चार्ट रहंडेट सेंटीमीटर इसी से हम लोग यह लेंग्ध ना पते हैं तो माल लीजिए यह लेंग्ध L CM है तो इधार कितना हो गया 100-L CM आच्छा तो यह आप नोट कर लीजिए स्केल से ना पके अब माल लीजिए कि X Ohm पर मीटर अगर रेजिस्टेंस हो AB वायर का मेन वायर जो AB है उसका रेजिस्टेंस अगर X Ohm पर सेंटीमीटर हो चुकि L हम सेंटीमीटर में नापते हैं तो L Length का कितना हो जाएगा? L Length का हो जाएगा X into L Ohm उसको R1 मान लीजे यानि यहां से यहां तक रेजिस्टेंस R1 मान लीजे उसी तरह यहां से यहां रेजिस्टेंस निका लिए तो X into 100-L उसको आप R2 मान लीजे बीजी बाला बीजी बाला जो 100-L सेंटीमीटर है उसको मान लीजे आप R2 तो वो हो जाएगा X into 100-L Ohm निकल गया इसका भी रेजिस्टेंस इसका भी रेजिस्टेंस यह तो हमको माल में है वो हमें निकालना ही है अब Wheatstone Bridge का Principle लगाईए तो आपने देखा होगा आमने सामने का जो रेजिस्टर है उसका मल्टिपलिकेशन बराबर होता है मैं थोड़ा सा आपको यहाँ याद करा देता हूँ यह देखिए यह गेलवेनोमेटर है कनेक्टेड है और यह आपको बैठती है तो कहने का मतलब अगर यह आरवन हो यह आरटू हो यह आरग्स हो और यह आरश हो ता फर्मुला दिखिएगा आरवन इन्टू आरश इक्कल टू आरटू इन्टू आरग्स यानि आमने सामने का जो है डाइगोनल इन्टू वो बराबर होता है मल्टिप्लिकेशन तो इसी लिए मैं ने यहाँ पर विट एस्टोन ब्रीज के बैलन्स कंडिशन का ही फर्मुला लगाया तो क्या हो जाएगा आर एक्स इन्टू उसके सामने यह है उसका रिजिस्टेंस एक्स एल है इक्वल टू आर एस इन्टू हन्टू एक्स इन्टू हन्डेड मैनस एल इससे आर एक्स आप निकाल लीजिये एक्स में एक्स कट जाएगा जो भी इसका मतलब ओम पर मीटर हो या पर संटीमीटर हो तो कटी ही जा रहा है उसका कोई वर्खाली लेंग्ट आ रहा है आर एक्स व्रावर हन्डेड मैनस एल बाय एल इन्टू आर एस तो यही तो हमको आर एक्स निकालना था तो उसका रेजिस्टेंस निकल गया और उस वायर का या रेजिस्टर का हमको रेजिस्टिवीटी या स्पेस्फिक रेजिस्टेंस भी निकाल सकते है मान लिया जाए कि उसका लेंग्ट है एल वन एलवन और क्रॉस सेक्षनल एरिया है ए आउ जिस मेटेरियल से बना है उसका रेजिस्टिवीटी है रो तो हम आर का फर्मुला तो जानते हैं आर वाग रो एल वाए ए होता है ओम शलाव सम्में पढ़े थे जो इससे रो हो गया इससे रहां इसका भेलू डाल दिए आर मतलब सबुआ उनित का याँ बर रेजिस्टिवीटी रहां दिए आ ए मान दियए क्रॉस सेक्षनल एरिया और इससे रो निकाली रेजिस्टिवीटी टिरो हो गया एइ इंटु अर एक स्कुद्ध मान दियन दाल क्षैनल या अलको दुए अ तो डुआ क्या अधोरा फर्मुला र सब्सक्राइब नहीं है आप समझ गए होंगे अगर आप समझ गए हैं और अच्छा लगा तो आप लाइक कर दीजेगा और जो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करके बेल बजा दीजेगा ताकि वीडियो जाता रहेगा और एक और रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपना ग्रूप में उसको जो ग्रूप आपका है चाहिए फेश्बूक और का है या वाट्सव का है या कोई और ग्रूप है उसमें भी आप डाल दीजे जिन कूल ही पढ़ना होगा पढ़के अपना फायदा उठाएगा कॉंशेप्ट किलियर होगा और एक जाम में अच्छा करेगा देट साथ थैंक यू